नमस्कार, आप देख रहे हैं News 69 Channel और मैं हूं आपके साथ अंकिता। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर।
Jabalpur के घोलपुर थाना क्षेत्र के गाजीनगर इलाके के होटल के पीछे रहने वाले शेख माजिद के साथ झाड़ू लगाने को लेकर एक पड़ोसी महिला सन्नोबाई का विवाद हो गया, जिस पर सन्नोबाई के द्वारा शेख माजिद को धक्का मार दिया गया, जिसके बाद घायल अवस्था में शेख माजिद को जिला अस्पताल विक्टोरिया ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान शेख माजिद ने दम तोड़ दिया, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी महिला के विरुद्ध गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज किया है। वहीं मामले में जानकारी देते हुए गोहलपुर सीएसपी अखिलेश गौड़ ने बताया कि गोहलपुर थाना क्षेत्र के गाजीनगर के मगन होटल के पीछे रहने वाले शेख माजिद का पड़ोसी महिला से झाड़ू लगाने को लेकर विवाद हो गया था, जिसके बाद महिला के द्वारा शेख माजिद को धक्का मार दिया गया, जिसके कारण शेख माजिद के सिर पर गंभीर चोटें आईं, जिसके बाद से उसे इलाज के लिए जिला अस्पताल विक्टोरिया ले जाया गया, जहां चिकित्सकों द्वारा उसे मृत घोषित कर दिया गया। इसके बाद आरोपी महिला पर गैर इरादतन का हत्या मामला दर्ज किया गया है। वहीं महिला को पुलिस अभिरक्षा में लिया गया है। पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है। Bureau report, Jabalpur.
भैया
जी, ये मेरा नंबर लेके व्हाट्सअप कर दो ना।
लो भैया,
नंबर दे दो।
नंबर ले लो।
हाँ, नंबर मैं बता रहा 9907
एक मिनट, 9907 9907
3246
हाँ
3246 55।
46 55।
यस भारत है ना,
जय भारत। चलो
इसी पे भेज दीजिए फोटो।
करके बेटा भेज दो जरा।
गाजीनगर में हत्या का मामला सामने आया, क्या है पूरा मामला?
अभी थाना गोहलपुर अंतर्गत गाजीनगर में कुछ देर पहले एक सूचना प्राप्त हुई कि पड़ोसियों के बीच में आपसी लड़ाई में एक महिला द्वारा एक <clears throat> पुरुष को धक्का दे दिया गया। उसकी वजह से पुरुष ज़मीन पर गिर गया और बेहोश हो गया, जिसकी सूचना पर थाना का बल वहां पहुंचा और घायल को हॉस्पिटल भेजा था। जो घायल का उपचार के दौरान उसकी मृत्यु हो गई। बेहोशी की अवस्था में वो उसकी सूचना प्राप्त हुई थी, जिसकी मृत्यु हो गई है। घटना की तस्दीक की जा रही है कि घटना किस कारण से हुई है और जो संदिग्ध महिला है उसको अभी हिरासत में लिया गया है और पूछताछ की जा रही है। उसके आधार पर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
सर, ये कौन है जिनके साथ घटना घटी है, नाम क्या है?
ये शेख मजीद नाम के एक व्यक्ति हैं और शन्नो नाम की महिला है, जो आपसी पड़ोसियों का जो विवाद है उस विवाद में ये उलझे थे और उसी दौरान ये झूमा झपटी हुई है। उसमें प्रथम दृष्टया ये इस प्रकार की घटना घटित होना बताया जा रहा है। आसपास के लोगों से और पूछताछ की जा रही है और उसके आधार पर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
इसी तरह की और खबरें देखने के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए News 69 Channel. जब तक के लिए धन्यवाद।